नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपने कई बार देखा होगा जो दीवारों में क्रैक आ जाते हैं, उसके पीछे का रीज़न क्या है, क्यों वहाँ पे क्रैक हमें देखने को मिलता है। उसी के साथ ही दीवार में ऐसी कौन सी जगह है जहाँ पे हमें 90% क्रैक जो है वहाँ पे आसानी से मिल जाते हैं, उसके पीछे का रीज़न क्या है। उसी के साथ ही दीवारों में क्रैक ना आए इसलिए किस तरह से वर्क करना पड़ेगा, कौन सी चीज़ें हमें वहाँ पे अप्लाई करनी पड़ेगी, वो भी आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यदि दोस्तों हमारे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, उसी के साथ ही बेल आइकॉन भी ज़रूर दबा दीजिएगा। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये प्लास्टर का काम जो है वो कंप्लीट होके लगभग सात आठ साल हो गए हैं। तो देखिएगा किस तरह से दीवार में क्रैक आ गया है। और क्रैक आने का पीछे का रीज़न ये है कि जो प्लास्टर जो है वो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो 90% मैंने आपको बताया जो क्रैक आने के जो चांसेस है वो होते हैं कॉर्नर में, जहाँ पे हमारा कॉलम होता है, उसी के साथ ही ब्रिक वर्क होता है, उस कॉर्नर में 90% जो है क्रैक आने के चांसेस होते हैं, क्योंकि वहाँ पे जॉइंट होता है, ब्रिक वर्क का जॉइंट और उसी के साथ ही कॉलम का जॉइंट। देखिएगा ये नीचे जो बीम डाला हुआ है बीच में, वहाँ पे इस तरह से जॉइंट होता है ब्रिक वर्क और कॉलम में। तो वहाँ पे क्या होता है, कुछ दिनों बाद प्लास्टर में क्रैक दिखता है। ये है उसके पीछे का रीज़न है कि वहाँ पे जॉइंट होता है और वो जो प्लास्टर है वो जॉइंट की वजह से प्लास्टर और दीवार में वहाँ पे गैप रह जाता है। तो हमें वहाँ पे क्या करना पड़ेगा, किस तरह से काम करना पड़ेगा ताकि बाद में जो है हमारे दीवारों में क्रैक ना आए। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देखिएगा, जो आपको मैं बता देता हूँ, ये जो है चिकन मेश जाली है, वो आपको वहाँ पे यूज़ करनी है, जो भी हमारे जॉइंट है वहाँ पे। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यह हमारा बीम है, उसी के साथ ही ब्रिक वर्क भी है। तो क्या है करना हमें यहाँ पे, जो ब्रिक वर्क है उसी के साथ ही बीम जो है वहाँ पे हमें चिकन मेश जो जाली है वो इस तरह से लगवा देना है दीवारों में। तो क्या होगा, जब आप वहाँ पे प्लास्टर करोगे तो उस जाली की वजह से, चिकन मेश जो जाली है उसकी वजह से जो दीवार का जो प्लास्टर है वो प्रॉपरली और अच्छी तरह से वहाँ पे फिक्स हो जाएगा, क्योंकि उससे गैप जो है, बीच वाला जो गैप होता है, दोनों के बीच का गैप, कॉलम का और बीम का, उसी के साथ ही जो दीवार का यानी ब्रिक वर्क का जो गैप होता है वो आसानी से वहाँ पे फिल हो जाता है चिकन मेश जाली की वजह से, और उसे प्रॉपर वहाँ पे स्ट्रेंथ मिलता है, क्योंकि वहाँ पे चिकन मेश जो जाली है वो मेटल होता है और मेटल की वजह से जो प्लास्टर है वो आसानी से दीवार को नहीं छोड़ता है। तो इस तरह से आपको वहाँ पे चिकन मेश जाली का यूज़ करके प्लास्टर करना है। जहाँ पे भी आप प्लास्टर करते हो, समझ लीजिएगा आपका इस तरह से सिपोरेक्स ब्रिक होगा या रेड वाला ब्रिक होगा, वहाँ पे भी आप यूज़ कर सकते हैं जो चिकन मेश जाली है वो। और ये जो चिकन मेश जाली है उसका जो खर्चा है वो भी आपको ज़्यादा नहीं आएगा, लेकिन इसका यूज़ आप करोगे तो आपका जो घर का काम है वो बहुत ही बढ़िया बन जाता है, उसमें कोई भी गलती नहीं होती अपने घर के काम में, और आपको क्रैक आसानी से कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। इसलिए हमें वहाँ पे चिकन मेश जाली का यूज़ करना ही है प्लास्टर के वक्त।
और उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ चिकन मेश जाली का जो रेट है वो आपको मार्केट में क्या रहेगा। आपका जो लोकेशन है उसी हिसाब से अलग अलग रेट रह सकते हैं, लेकिन एक नॉर्मली रेट मैं आपको बता देता हूँ, जो कि आपको जो सौ फीट का जो बंडल है वो आपको आसानी से मिलेगा दो सौ या तीन सौ रुपये तक। और आपको वहाँ पे जो चिकन मेश जाली है वो लगवाने के लिए कुछ नॉर्मली खर्चा आएगा, यानी जो चिकन मेश जाली है वो आपको तीन सौ रुपये में मिलेगा सौ फीट। और वो खर्चा जो आएगा वहाँ पे फिक्स करने के लिए वो आपको लगभग एक या दो लेबर का वहाँ पे खर्चा आने वाला है। इतने में आपका जो काम है वो बहुत ही बढ़िया बन जाता है। ओके दोस्तों।